नमस्कार मित्रों, स्वागत है SiddhTotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। साल का आखिरी और दूसरा चंद्र ग्रहण लगने वाला है 19 नवंबर को। यह चंद्र ग्रहण आखिरी तो है ही, और यह चंद्र ग्रहण कार्तिक शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को लग रहा है, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। हालांकि ये आंशिक रहेगा और इसकी उपछाया चंद्र ग्रहण के रूप में दिखाई देगी। ये जो ग्रहण है ये वृषभ राशि में रहेगा और जो नक्षत्र रहेगा वो कृत्तिका नक्षत्र रहेगा। ग्रहण को भारत में देखा जा सकेगा, लेकिन ये क्योंकि उपछाया होगी इसलिए इसमें सूतक का कोई भी दोष नहीं रहेगा, यानी सूतक इसमें नहीं लगने वाला। तो आप अपने पूजा पाठ जैसे करते हैं सुबह नहा धो करके वो सब कुछ कर सकते हैं, उसकी दिक्कत कुछ भी नहीं है। चंद्र ग्रहण कितने बजे से लगेगा, चंद्र ग्रहण का जो समयावधि है वो क्या है, तो सुबह सुबह ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट पर इसकी शुरुआत होनी है। तो सुबह सुबह जो भी आपको पूजा पाठ करनी है, जो भी अच्छे काम करने हैं, भोजन वगैरह करना है, वो सब कुछ आप कोशिश करेंगे ग्यारह बजे के पहले पहले कर लीजिए तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सुबह ग्यारह बजकर बत्तीस मिनट से ग्रहण की शुरुआत होगी और ये समाप्त होगा शाम को पाँच बजकर के तैंतीस मिनट पर। आंशिक चंद्र ग्रहण तीन घंटे छब्बीस मिनट के लिए रहेगा। उपछाया चंद्र ग्रहण की अवधि लगभग छः घंटे की रहेगी। वैसे जो आम चंद्र ग्रहण के लिए बात की जाती है सूतक काल, वो नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है और उसमें सभी प्रकार के शुभ कार्यों की पाबंदी होती है, शुभ कार्यों पे रोक लग जाती है। किंतु इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि सूतक नहीं है, इसलिए आप अपना जो रोज़ का काम है, जो शुभ काम है, पूजा पाठ है, भोजन इत्यादि, वो सब कुछ आप करिए सामान्य रूप से, उसमें कोई भी समस्या नहीं आएगी। चंद्र ग्रहण मुख्य रूप से तुला, कुंभ और मीन राशि वालों के लिए शुभ रहेगा और मेष, वृषभ, सिंह और वृश्चिक राशि वालों के लिए यह ग्रहण बहुत अच्छा नहीं माना जा रहा है। इन राशि वालों को विशेष सावधानी बरतनी पड़ेगी। विशेष तौर पर ये जो काम ऐसे करते हैं जो स्थिर नहीं है, यानी जिनमें ज़्यादा फेरबदल होने के चांसेस हैं, उन जगहों पर थोड़ा सा इनको बचना होगा। पैसे वैसे लगा रहे हैं तो उससे बचे, कोई रिश्ते में है तो उससे बचे, किसी भी प्रकार से मानसिक क्षति ना होने दें, इसके लिए थोड़ा सा चौकन्ना रहना पड़ेगा। और ये चंद्र ग्रहण तो लग ही रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आप भोजन बना के रखे हैं, सुबह में आपने बना लिया, शाम को भोजन लेना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के यहाँ ऐसी प्रथा रहती है कि वो सुबह बना लेते हैं तो शाम को खाते हैं वही फिर से। पके हुए भोजन में या पकी हुई कोई भी सामग्री है तो उसमें तुलसी का पत्ता डाल देना चाहिए। तुलसी का पत्ता डालने पर आपको उस पके हुए भोजन को बाद में भी करने की सहूलियत मिल जाती है। खाना आपका जो रहेगा, भोजन जो रहेगा वो अशुद्ध नहीं होता है। तो यही है। बाकी जिन लोगों को कुछ समस्या चल रही है वे लोग चाहें तो कॉल मी फोर ऐप डाउनलोड करके मुझसे बात कर सकते हैं।
आईडी है मेरी siddhtotke at the rate C M four और आचार्यों से बात करना चाहते हैं तो astro help at the rate C M four पर बात हो जाएगी। चंद्र ग्रहण के उपरांत यदि हिम्मत पड़ती है तो मैं किसी को ज़बरदस्ती नहीं कह रहा हूँ कि आपको करना ही पड़ेगा, किंतु यदि आपको समस्या लग रही है, मानसिक रूप से थोड़ी समस्या आप महसूस करते हैं, तो चंद्र ग्रहण के बाद में स्नान जरूर कर लेना। कपड़े पहने रहिएगा, कपड़े पहने पहनाए स्नान करिएगा, फिर कपड़े आप उतार करके नए कपड़े, स्वच्छ कपड़े धारण करिए और फिर से पूजा पाठ आपको करनी चाहिए। तो मैं उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पूरा समझ में आ गया होगा। इस वीडियो में कुछ भी विशेष आपको नहीं करना है, ये सब कुछ ठीक रहने वाला है। हाँ, एक विशेष बात ये रहेगी कि जो गर्भवती महिलाएं हैं उनको क्या करना है। यदि महिलाएं अपने साथ में नारियल रखें तो इससे जो शिशु होगा उसके ऊपर किसी प्रकार का आ, गलत या किसी प्रकार का नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ता है। दोनों को, गर्भवती महिला और गर्भस्थ शिशु दोनों ही सुरक्षित रहते हैं। तो ये थोड़ा सा समझ के रखिएगा। लगभग लगभग सभी वीडियोज़ में सभी लोग ये सारी बातें बता ही रहे होंगे। तो मेरा सीधा सीधा आपसे ये था कि इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंच जाए कि आपको क्या देखना है, कौन सी बात समझनी है, और बहुत ज़्यादा आडंबर करने की ज़रूरत नहीं है। सामान्य रहिए, सामान्य जीवन जिए और उसी में आपको खुशी मिलेगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।